हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari Success ke में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इतिहास के प्रमुख घटनाएं एवं उसके घटित वर्ष को देखेंगे। दोस्तों ये आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पूरा वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों इस टॉपिक से सवाल कैसे बनता है, आपसे पूछेगा बताइए 1905 में कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी। तो आप सभी जानते हैं कि 1905 में हुई थी बंगाल विभाजन। यानी जो जो इम्पोर्टेंट वर्ष और घटित घटनाएं हैं उनको पढ़ना है, ठीक है। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखिएगा और अभी बताने का कोई ज़रूरत नहीं है कि यह किस मतलब कौन सा टॉपिक पढ़ा रहे हैं हम लोग, किस सीरीज़ को स्टार्ट किए हैं। अभी उतना टाइम नहीं है क्योंकि अभी पूरा आपका रिसेंट में एग्ज़ाम है, कल ही आपको एग्ज़ाम है। मतलब आप कोशिश कीजिए जितना भी वीडियो दिया गया है उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखने का और रिवीजन करने का, ठीक है। और जितना वीडियो दिया गया है बहुत बेस्ट क्वालिटी का दिया गया है, तो पूरा वीडियो को ज़रूर देखना है। और चलते हैं हम लोग क्वेश्चन के ऊपर। दोस्तों इस टॉपिक में सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग को ध्यान देना होगा। आपसे सवाल में पूछा जा सकता है कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब हुआ था। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण दो एक हज़ार पच्चीस को हुआ था, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है बंगाल का विभाजन कब हुआ था। तो बंगाल विभाजन हुआ था 1905 को, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बंगाल विभाजन कब हुआ था, 1905 को। नेक्स्ट है मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, तो 1906 को हुआ था मुस्लिम लीग की विभाजन, ठीक है, स्थापना।
दोस्तों आपसे
पूछा जा सकता है कि बताइए कांग्रेस पर फूट या फिर सूरत अधिवेशन कब घटित हुई थी, तो आपको याद क्या रखना है 1907, ठीक है। सवाल और एक तरह से घुमा कर दे सकता है कि कांग्रेस का विभाजन नरमपंथी और गर्मपंथी में कब हुआ था, तो याद रखना है 1907, और उसी को कहते हैं कांग्रेस में फूट, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है मार्ले मिंटो सुधार। मार्ले मिंटो सुधार कब हुआ था, तो 1905 को। नेक्स्ट है दिल्ली दरबार कब लगी थी, तो दिल्ली दरबार लगी थी 1911 को। दोस्तों ये दिल्ली दरबार में आपको याद क्या रखना है, जॉर्ज पंचम आए थे भारत, ठीक है, और उनका बहुत ही तगड़ा welcome हुआ था, ठीक है। और उसी टाइम भारत रविंद्रनाथ टैगोर ने जन गण मन गाया था उनके समक्ष, ठीक है, याद रखिएगा। उससे पहले यानी 1911 से पहले भारत की राजधानी कोलकाता थी। 1911 में प्रस्ताव हुआ कि भारत की राजधानी अब कोलकाता नहीं दिल्ली होगा, लेकिन प्रस्ताव हुआ था 11 में, लेकिन इम्प्लीमेंट यानी हुआ 1912 में। याद रखना है दोनों का दोनों डिफरेंस को। दोस्तों नेक्स्ट सवाल आपसे पूछ सकता है कि home rule league, home rule league कब आई थी, तो 1916 को। और इसके लिए एनी बेसेंट और आपका जो बाल गंगाधर तिलक है वो महत्वपूर्ण थे, ठीक है, होम रूल लीग के लिए। नेक्स्ट है मुस्लिम लीग व कांग्रेस में समझौता, मुस्लिम लीग और कांग्रेस में समझौता हुआ था दोस्तों, ये 1916 में हुआ था। जो हम लोग देखें 1907 में जो कांग्रेस में फूट हो गया था नरमपंथी और गरमपंथी में, दोनों के एक साथ फिर से मिलाया गया और क्या हुआ, मुस्लिम लीग के साथ भी समझौता हुआ कि हम लोग इस तरह से सीटों की बंटवारा करेंगे, सब में सबका हिस्सा होगा, ठीक है। तो याद रखना है 1916 में हुआ था पूना लखनऊ सम, लखनऊ पैक्ट, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है गांधी जी द्वारा चंपारण आंदोलन कब किया गया? तो गांधी जी द्वारा चंपारण आंदोलन किया गया था 1917 में, ठीक है। 1917 बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि गांधी जी का ये सबसे पहला भारत में उनका पहला आंदोलन था, वह कह सकते हैं कि पहला उनका काम था, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है रोलेट अधिनियम। रोलेट अधिनियम या फिर कहीं पर आपको देखने को मिल सकता है कि रोलेट एक्ट, रोलेट एक्ट कब आया था? तो 1919 में। और इसी के विरोध में दोस्तों जलियांवाला बाग हत्या का जो हुआ था उसमें लोग सभा बुलाए थे इनके खिलाफ किस तरह से काम करना है, लेकिन वो जनरल डायर ने निहत्थे व्यक्तियों के ऊपर गोली चला दिया गया था और बहुत संख्या में मारे गए थे। और उसी की याद में 13 अप्रैल 1919 में हम लोग उसी दिन को जलियांवाला बाग नरसंहार के रूप में जानते हैं, ठीक। तो जलियांवाला बाग नरसंहार के रूप में या फिर हत्याकांड के रूप में कब जाना जाता है? 1919। माउंट चेम्सफोर्ड जो सुधार है वो कब आया था? 1919 में, याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन क्या है? 1920 में, ठीक है। और ये जो खलीफा का पद था उनको हटा दिया गया था और इसीलिए ये आंदोलन हुआ था। ये वाला वीडियो आप अगर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। खिलाफत आंदोलन क्या है आपको अगर पूरा डिटेल्स में समझना है। नेक्स्ट है असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन कब हुआ था? 1920 में, याद रखना है। चौरी चौरा कांड कब हुआ था? तो हुआ था 1922 में। दोस्तों ये असहयोग आंदोलन का ये नतीजा देखने को मिला था चौरी चौरा कांड, और चौरी चौरा कांड की वजह से ही ये जो असहयोग आंदोलन चल रहा था इनको समाप्त करना पड़ा था। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है साइमन कमीशन की नियुक्ति। जो साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई थी 1927 में हुई थी, याद रखना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है साइमन कमीशन। लेकिन इसका गठन और नियुक्ति हो गया था 27 में, लेकिन ये लोग साइमन कमीशन भारत में आए थे, याद रखना है, ये 1928 में। उसके बाद है भगत सिंह द्वारा केंद्रीय असेंबली में बम विस्फोट, यानी भगत सिंह, राजदेव और सुख, राजगुरु और सुखदेव ने जो असेंबली था उसमें बम कब फेंके थे? 1929 को, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है पूर्ण स्वतंत्रता की मांग कब की गई थी? तो पूर्ण स्वतंत्रता की मांग उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर अधिवेशन से किया था। और उस अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहे थे? उस अधिवेशन की अध्यक्षता शायद लाल बहादुर, सॉरी दोस्तों, पंडित जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे, ठीक है। आप लोग थोड़ा देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है प्रथम गोलमेज सम्मेलन। दोस्तों ये प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? ये हुआ था लंदन में, ठीक है। और इसमें तीन सम्मेलन हुआ था, एक 1930 में, एक 31 में और एक 32 में। तीनों सीरियल बाई सीरियल है, तो आप आराम से याद सकते हैं, रख सकते हैं। आपको याद क्या रखना है, 1930 में प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था, ठीक है। उसके बाद दूसरा पूछे या फिर तीसरा पूछे, आप आराम से उत्तर दे पाएंगे। तो द्वितीय क्या है, द्वितीय इकतीस में और तृतीय हो जाएगा आपका बत्तीस में, ठीक है। और दोस्तों एक मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल बता देता हूँ, अगर आपसे कभी भी कहीं पर भी सवाल में पूछे कि तीनों की तीनों सम्मेलन किसने अटेंड किया था, कौन से ऐसे भारतीय थे, तो बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर तीनों सम्मेलन अटेंड किए थे। आपसे अगर पूछा जाए कि महात्मा गांधी ने कौन से सम्मेलन को मतलब अटेंड किया था, तो द्वितीय सम्मेलन, ठीक है, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट है संवाद, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली की घोषणा कब की गई थी? तो 1932 में, याद रखना है। उसके बाद है दोस्तों पूना पैक्ट। पूना पैक्ट हुआ था 1932 में, किनके बीच? महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच, ठीक है, बी आर अंबेडकर के बीच हुआ था पूना पैक्ट, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है भारत छोड़ आंदोलन। भारत छोड़ आंदोलन कब स्टार्ट हुआ था? तो उन्नीस सौ बत्तीस बयालीस को हुआ था भारत छोड़ आंदोलन। दोस्तों क्रिप्स मिशन कब आया था भारत में? वो भी आया था 1942 को, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आज़ाद हिंद फौज का जो स्थापना हुआ था वो 1943 को, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है कैबिनेट मिशन की आगमन आगमन। तो दोस्तों ये जो कैबिनेट मिशन था, ये जो भारत में आए थे कैबिनेट का गठन कराने के लिए, यह आया था 1946 को, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। संविधान सभा का निर्वाचन कब हुआ था? तो ये भी हुआ था 1946 को। दोस्तों संविधान से संबंधित सवाल आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप लोग थोड़ा बहुत संविधान का टॉपिक भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है, उसमें महत्वपूर्ण अनुच्छेद आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, वगैरह वगैरह, थोड़ा देख लीजिएगा आर्टिकल सब। उसके बाद है अंतिम सरकार की घटना गठन। तो अंतिम सरकार की स्थापना कब हुआ था? तो 1946 में हुआ था। और भारत का विभाजन, उसी को कहते हैं लॉर्ड माउंटबेटन योजना, वो कब हुआ था? 1947 को। और 1947 को ही हम लोग का देश को आज़ादी मिली थी, याद रखना है। यही सब डेट आपको इतिहास से संबंधित याद रखना है, ठीक है। और, और साथ ही साथ आपको और एक, एक दो को चीज़ याद रखना है दोस्तों। अगर आपसे पूछे कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, तो 1789, ठीक है। रूस की क्रांति पूछे तो 1917, ठीक है। ये आपका इम्पोर्टेंट है, डेट है, आपको याद रखना है, ठीक। ये होगा रूस की क्रांति दोस्तों और होगा फ्रांस की क्रांति। आई होप ये वाला वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्द आपको मिलने वाला है। आज ही बहुत सारा टॉपिक आपका कवर करवा दिया जाएगा, तो आज पूरा एक्टिव रहिएगा। कभी भी हम लोग अपलोड कर सकते हैं वीडियो, ठीक है।